Hello guys, this is Naveed Electration. तो गर्मियाँ आ गई तो हमको ज़रूरत थी फ़ैन की गाड़ियों में लगाने के लिए। तो ऑलरेडी मेरे चैनल पे 2-3 से ज़्यादा वीडियोस है। तो हमको ज़रूरत थी एक कूलिंग की, मतलब एक कूलर की जो अच्छे से ठंडी हवा दे सके हमारे गाड़ी में। एक आदमी को, ऐसा ज़्यादा को तो नहीं दे सकते। तो उसके लिए हम लोग ऑनलाइन पे ढूंढ रहे थे तो हमको एक छोटा सा कूलर मिला। हाँ, कूलर ही बोल सकते हैं और कूलर नहीं भी बोल सकते, क्यों बोल तो ये दो का भी काम कर रहा है। ये देखो, छोटा सा प्रोडक्ट है, मतलब वो एक आदमी के लिए काफ़ी है, ज़्यादा भारी भड़कम भी नहीं है। और इसको फिट करने के लिए आपको एक छोटा सा स्टैंड बनाना पड़ता है ऐसा वाला वेल्डिंग से। तो ये एक वेल्डिंग शॉप में जाके बनाना पड़ा मेरे को। तो इसका साइज़ भी बता देता मैं आपको इसी वीडियो में। तो इसको चलो वीडियो में लगा के बताएंगे। और एक ख़ास बात, इसको आप कौन से कौन से गाड़ियों में यूज़ कर सकते बोले तो देखो, ऑटो में तो कोई भी गाड़ी हो, चाहे अप्पी, बजाज, अल्फ़ा, मेगा, जैसे टाटा एसी और टाटा मैजिक और बुलेरो में जो गुड्स की गाड़ियाँ होते हैं ये, और ट्रैक्टर, ओमनी, मतलब जिन जिन गाड़ियों में फ़ैन या एसी नहीं होता उन तमाम गाड़ियों में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
और ये है हमारा पैकिंग जो कि अमेज़ोन से आया। तो सबसे पहले इसको खोलेंगे और देखेंगे इसके अंदर जो कूलर है क्या ये वाकई में ठंडी हवा दे सकता या फिर ये सिर्फ एक बहाना है और क्या हमारे पैसे जो है लॉस हो गए। तो सबसे पहले जो बॉक्स है इसको बाहर निकालने के बाद इसका जो साइज़ है ना, सबसे ख़ास बात अच्छी लगी मेरे को, बहुत छोटा है ये और सबसे हल्का भी है, लाइट वेट है और मतलब रोटेटेबल भी है। तो उसके लिए क्या है देखो, दूसरी और तीसरी ख़ास बात है, इसको डबल यूज़ कर सकते हैं आप। यहाँ AAA battery है, मतलब 3 सेल, और चार्जर से भी यहाँ पे चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके 3 सेल है, तो मेरे पास तीनों सेल और चार्जर दोनों है। तो सबसे पहले मैं आपको सेल लगा के बता देता। तो ये जो 10 रुपये वाले सेल होते हैं ना, तो ये तीनों सेल है मेरे पास अभी। तो सबसे पहले सेल लगा के हम टेस्ट करेंगे, डेमो देखेंगे कि हवा अच्छे से आ रही या नहीं आ रही। तो सेल लगा लिया मैं, अभी चालू करेंगे। अब एक बार हवा देखेंगे, देखो ये ऑन हो गया। तो एक बार देखेंगे तो हवा तो आ रही तो है, ओके नो प्रॉब्लम, ठीक ठाक आ रही, हल्की हल्की आ रही, ऐसा नहीं कि भाई तूफान आ गया। तो जितना ये सेल के हिसाब से है तो हवा तो ठीक ठाक है, नो प्रॉब्लम, एक आदमी के लिए काफ़ी है। और दूसरी बात, अब ये जैसा इसके अंदर जो पंखा घूम रहा ना, वो अच्छा खासा घूम रहा, शायद आपको डिस्प्ले में नहीं दिख रहा होगा इसमें, मगर ये घूम रहा है। तो ऐसा डिस्प्ले में क्या है, आमतौर पर नहीं समझ में आता कैमरे में कि ये कितनी स्पीड से घूम रहा, पर ये अच्छा खासा घूम रहा। और एक बात, इसको ऑफ करने के बाद अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो नीचे का बॉक्स देख रहे हैं ना, ये वाटर का कंपार्टमेंट है। मतलब देखो, ये जो घरों में जो कूलर होते हैं उसमें जो हम पानी डालते हैं ना, तो वो वाला। तो उसके लिए क्या करेंगे कि स्पंज ले लेना है हमको। स्पंज लेने के बाद क्या करेंगे, उसको हम थोड़ा सा काट लेंगे। काटने के बाद ये जो वाटर का टप है इसका साइज़ ले लेंगे। मतलब ये इसीलिए बता रहा क्यों बोलते, अगर हम गाड़ी में लगा रहे हैं ना, तो रनिंग में क्या है, इसके अंदर का जो पानी है वो हमारे कपड़ों पे गिर सकता। तो उसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, पानी कपड़ों पे ना गिरे उसके लिए ये स्पंज को काट के ये जो पानी का टब है इसके साइज़ का बराबर काट के इसके अंदर पानी को भर देंगे ताकि ये रनिंग में हमारे आंख पे मतलब कपड़ों पे ना गिरे। तो ये एक मतलब एक अल्टरनेट है समझिए, एक अल्ट्रेशन कर रहे हैं हम लोग, या फिर डायरेक्ट भी पानी डाल सकते, नो प्रॉब्लम। तो देखो ऐसा फिक्स बैठ जा रहा है ये। तो उसके बाद क्या करना है, ये स्पंज को बाहर निकाल लेंगे। निकालने के बाद अब ये जो स्पंज है इसके अंदर से बाहर निकाल लो और इसको आधा पानी भरना, पूरा फुल नहीं भरेंगे, आधा भरेंगे। भरने के बाद क्या है, ये जो स्पंज है इसको इसमें डाल देना है। डालने के बाद इसको अच्छे से दबा के मतलब ये इसको फ्लप कर देना है पानी से। फ्लप करने के बाद इसको पलटा देंगे। पलटा देने के बाद अगर पानी की ज़रूरत पड़ी तो और थोड़ा पानी डालेंगे, या फिर फुल हो गया तो नो प्रॉब्लम, जितना पानी था उतना डाल के वापस से इसको लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद देखो अभी ये पैक हो गया। अब एक बार इसको ऑन करके देखेंगे। ऑन करके देखने के बाद भी देखो इसके अंदर आपको दो ऑप्शन है, दो अलग अलग रोटेशन है। मतलब हवा तो घूम रहा, देखो हवा तो आ रही और फैन भी हमारा जो है वो घूम रहा अच्छे से, ऑन ऑफ भी हो रहा। ओके, ऑन ऑफ भी हो रहा। अभी आ क्या है देखो ये ऑफ हो गया। और एक दूसरी खास बात, जब आप इसको फिट करने के लिए जो स्टैंड बोला था मैं, तो स्टैंड में जब आप ऐसे बिठा रहे ना तो ये फिक्स बैठ जा रहा है, एकदम हल रहा नहीं गल रहा नहीं, मतलब एकदम गिरने का भी चांसेस नहीं है, एकदम फिक्स हो गया। तो ये फिक्स बिठाने के लिए क्या है, आपको स्टैंड का साइज़ होना, तो ज़रूरी नहीं है कि आपको ऐसा ही स्टैंड बना, बस आपको मैं आपको ये साइज़ बता देता, पहले साइज़ देख लो। तो इसका साइज़ तकरीबन 5 इंच का है। तो देखो यहाँ पे एक स्केल है मेरे पास, तो स्केल में तकरीबन देखो यहाँ पर 11.5 mm, मतलब देखो 4.5 इंच या 11.5 mm भी बोल सकते। और यहाँ पर इसकी चौड़ाई है तकरीबन 10.75 mm, सॉरी 10.75 सेंटीमीटर तक। तो ये कुछ इसका साइज़ है। अगर कोई बनाना चाह रहा तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर ऐसा साइज़ देख के भी आप बना सकते, या फिर अपने हिसाब से भी बना सकते। बस ये एक साइज़ बता रहा मैं आपको कि ये साइज़ हम लोग इसका वेल्डिंग करके बनाए। और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल ऐसा ही बना सकते, इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। बस ये एक एक्सपेरिमेंट था मेरे पास कि एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं हम कि क्या ये कूलर वाकई में ठंडी हवा दे सकता या इसको गाड़ियों में लगा सकते नहीं। और एक ये पट्टी है, इसके अंदर 17 नंबर का बोल्ट है। और हर गाड़ी के अंदर देखो ऐसा वाला एक साइड मिरर होता और उसके अंदर एक ऐसा 17 नंबर का नट होता। तो ये नट को क्या करेंगे, सबसे पहले लूज़ कर लेना है। लूज़ करने के बाद इसका जो नट है उसको बाहर निकाले और ये पट्टी को इसके अंदर फिट कर दो। करने के बाद ये जो नट है इसको चढ़ा देंगे। चढ़ाने के बाद इसको जैसा पहले खोले थे वैसा अच्छे से फुल टाइट कर देना है। टाइट करने के बाद अच्छे से देखो जैसा खोले तो ऐसा फुल टाइट कर दिए। करने के बाद अब ये जो पट्टी है ना इसको अच्छे से ऊपर उठा लेना है। पहले तो ऊपर उठा लेना है, फिर उसको ऐसे राइट साइड बेंड कर लेना है। करने के बाद अभी ऑन करो, देखो अभी आपका कूलर जो है ना अभी चलने लगा, मतलब ठीक ठाक चल रहा। और एक दिक्कत क्या है, अब ये शेक बहुत हो रहा, मतलब ये हल रहा बहुत। उसकी वजह क्या है, ये जो पट्टी जो दिख रही है ना अभी ये गलत सेलेक्ट कर लिया हम लोग, मतलब बहुत पतली हो गई है, थोड़ी मोटी पट्टी वेल्डिंग कराने की बात थी।
तो असल क्या है, ये पहली बार कराए हम लोग, ये एक एक्सपेरिमेंट है। तो एक गलती हुई हमारे से कि थोड़ी पट्टी और मोटी लेने की बात थी, तो हम लोग पतली वाली पट्टी ले लिए। तो शायद ये रनिंग में जब गाड़ी चलेंगी तो ये हल हल के मतलब रनिंग में ऐसा शेक होते होते टूट भी सकता। तो उसके अलावा हवा तो ठीक ठाक है, एक आदमी के लिए काफ़ी है। ऐसा 2-4 आदमी के लिए बोले तो शायद गलत होगा ये कूलर लेना। और अगर कोई लगा रहा तो ये पट्टी थोड़ी हेवी लगा लेना। और एक दूसरी बात देखो, जब ये लगा रहे ना तो ये पट्टी हेवी लगा लो। और ये जब स्टैंड बना रहे, बनाने के बाद इस स्टैंड को अच्छे से कलर मार लेना, स्प्रे वाला या कोई भी 10-20 रुपये वाले जो डब्बे मिलते हैं ना कलर के, कोई भी हो बहरहाल इसको अच्छे से कलर लगा मार देना ताकि लुक भी दिखे और अच्छा दिखे। क्यों बोलता अभी ये गंदा दिख रहा, तो ये एक एक्सपेरिमेंट था मेरे पास, तो एक्सपेरिमेंट के तौर पे करा मैं ये। तो अगर किसी को बुरा लगा तो I am sorry, बस एक एक्सपेरिमेंट था। अगर किसी को अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना, और अगर कुछ कमेंट लिखना चाह रहे तो लिख सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट। तो ये स्टैंड कुछ बनने के बाद, फिट होने के बाद ऐसा दिखता। और एक बार मैं बता दे रहा आपको, देखो ये जो कूलर है ना, मैं एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे लाया था, क्या ये ठंडी हवा दे सकता बोल के। तो फाइनल रिजल्ट जो है ना इसका, ये ठंडी हवा नहीं दे सक रहा, बस ये एक नाम है कि बस ये ठंडी हवा दे सकता बोल के। क्यों बोले तो ये कूलर के मुकाबले देखो यहाँ पर एक फ़ैन है, इससे पहले भी गए साल में लास्ट ईयर ये जो फ़ैन है ना, इसकी हवा ज़्यादा अच्छी है। मतलब ये अभी जो कूलर बताया मैं उसके मुकाबले ये फ़ैन ज़्यादा बेटर है। अगर लगाना चाह रहे तो ऐसे वाले फ़ैन लगा लो ये कूलर के मुकाबले। तो ये कूलर नहीं लेना बेटर है। तो बस यही बोलना था, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।